Hello everyone, myself Kunal Gupta, welcome to NGH Point. So आज हम लोग class eight science chapter four materials metals and non metals के topic uses of metals and non metals को पढ़ने वाले हैं। ये हमारे इस चैप्टर का क्या होने वाला है, लास्ट पार्ट होने वाला है। पिछले पार्ट में हमने क्या देखा था, केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में देखा था, उससे पिछले पार्ट में हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में देखा था। तो अगर आपने वो दोनों पार्ट नहीं देखे तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से उनको चेकआउट कर सकते हो, ठीक है, अच्छे से समझ सकते हो। अब अगर हम देखें यहाँ पे मेटल और Non Metals की क्या क्या यूजेस होते हैं, क्या क्या इस्तेमाल होते हैं, तो सबसे पहले अगर हम मेटल की बात करें तो देखो मेटल को हम बहुत जगह यूज करते हैं, ठीक है। जैसे मशीनरी के अलग अलग मशीन्स के पार्ट हमारे देखते हैं हम किससे बने होते हैं, Metals से, ठीक है। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में यूज करते हैं, एरोप्लेन वगैरह बनाने में भी उनके जो ज़्यादातर पार्ट होते हैं वो मेटल से ही बने होते हैं, ट्रेन्स, ठीक है। हमारे जो खाने बनाने वाले यूटेंसिल्स होते हैं, बर्तन वगैरह, सैटेलाइट बने बनाने के लिए भी हम किन चीज़ों का यूज़ करते हैं, Metals का अलग अलग टाइप के यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि मेटल में जो प्रॉपर्टीज देखने को मिलती है उनकी वजह से मेटल इतना यूजफुल होता है। क्या क्या प्रॉपर्टी, ठीक है, मेलेबल होते हैं, डक्टाइल होते हैं, सोनरस होते हैं, ठीक है, हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी को अच्छे से कंडक्ट करते हैं, हार्ड होते हैं और लक्सरस होते हैं। इन प्रॉपर्टीज की इन प्रॉपर्टीज की वजह से मेटल हमारे क्या होते हैं, बहुत ज्यादा यूजफुल होते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं कि नॉन मेटल भी यूजफुल नहीं होते, वो भी होते हैं, ठीक है। उनका कहाँ है, कहाँ यूज होता है, तो सबसे पहले तो हमारे नॉन मेटल फर्टिलाइजर्स में यूज होते हैं, ठीक है। अब चैप्टर वन में हमने देखो देखा था क्लास एट के, ठीक है, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट में, जिसमें हमने ये देखा था कि हम नाइट्रोजन हो गया, फॉस्फोरस हो गया, इन सबको क्रॉप पे ऊपर से अलग से डालते हैं। क्यों? क्योंकि ये हमारे क्या करते हैं, क्रॉप की ग्रोथ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है, क्रॉप को अच्छे से ग्रो करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं और इनको हम बोलते हैं फर्टिलाइजर्स, ठीक है। और फर्टिलाइजर में हम क्या यूज करते हैं, Non Metals का। ये सब देखो नॉन मेटल है ना, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, ठीक है। अब Non Metals को हम वाटर प्योरिफिकेशन प्रोसेस में भी यूज करते हैं, ठीक है, वाटर को साफ करने में भी, ठीक है, हम किसका यूज करते हैं, Non Metals को यूज करते हैं। उसके अलावा क्रैकर्स वगैरह में भी हम Non Metals का यूज करते हैं, उनको बनाने वगैरह में, ठीक है। अब नॉन मेटल हमारे लाइफ के लिए भी भाई एकदम एसेंशियल है, ठीक है, एकदम जरूरी है। क्यों? जैसे आप एक ऑक्सीजन का एग्जाम्पल लो, नाइट्रोजन का एग्जाम्पल लो, ठीक है। अब ऑक्सीजन की बात करें तो भैया ऑक्सीजन को हम लोग ब्रेथ करते हैं कि नहीं? अगर ऑक्सीजन नहीं रहेगा तो क्या हम लोग रहेंगे? नहीं रहेंगे। तो देखो नॉन मेटल बहुत जरूरी है। उसके बाद अगर हम देखें तो नॉन मेटल को हम एंटीसेप्टिक की तरह भी यूज करते हैं। एंटीसेप्टिक मतलब हम वाउंड वगैरह पे, ठीक है, हमारी चोट वगैरह लग जाती है तो उन पे लगाने के लिए भी एंटीसेप्टिक यूज करते हैं। वो किससे बनी होती है, नॉन मेटल से बनी होती है। तो यहाँ पे देखो हमने देख लिया सिंपल वे में Metals और नॉन मेटल के क्या क्या यूजेस हैं। और यहाँ पे हमारा ये चैप्टर होता है फिनिश। देखो कितना हंस रहा है ये बच्चा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पार्ट से अपना नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अगर आपको पूरा सिलेबस चाहिए कि मैं पूरा सिलेबस कवर करूं तो आपको क्या करना है, ठीक है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना है, ठीक है, एकदम इजी सा है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching till the end.